Hi everyone, welcome back to my channel the Investrology. So कल थर्सडे की एक्सपायरी है और आज की मार्केट बहुत ज़्यादा अच्छे से क्लोजिंग हुई है ऊपर की साइड। हम लोगों ने कुछ स्टॉक्स आप लोगों को Telegram Channel में बताए थे, उन लोगों ने भी आउट परफॉर्म करा है। हमने देखा था कि आईटी सेक्टर के अंदर थोड़ा बहुत प्रेशर है, बट जिस तरीके से वो स्टार्टिंग में रिकवरी करना स्टार्ट कर गया, वी सॉ एन अपॉर्चुनिटी। और कुछ स्टॉक्स हैं उसमें से T C H, H C L Tech जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। सो आई थिंक उसमें से एक, उस सेक्टर में से एक स्टॉक मैं और लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए, एंड लेट्स एक्सप्लोर की और कौन से स्टॉक्स बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram Channel पर मैं एक वॉच लिस्ट कल के लिए भी शेयर कर दूंगा जो मार्केट पे एक इंट्राडे पर्पस या as a B T S T purpose के लिए अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। सो ओवरऑल मार्केट अच्छी रही है। अगर मैं आपको एक चीज़ दिखाऊं, निफ्टी का मैंने डेली टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है and on daily time frame ये जो पर्टिकुलर लेवल था, ये जो कैंडल थी, ये एक स्विंग लो था। After a very good fall यहाँ पर एक स्विंग लो आया and market started to give a pull back and after that again it fault. आप देख सकते हैं कि इसने प्रीवियस स्विंग लो का ब्रेकडाउन दिया दिस कैंडल जो कि हम लोगों को कल देखने को मिली थी, एंड आफ्टर दैट आज एक गैप अप के साथ ऊपर गया है और उसने क्लोजिंग दी है। It not a good closing because fourteen seventeen thousand four fifty four seventy five के ऊपर अगर क्लोजिंग होती तो ज़्यादा अच्छा होता, बिकॉज दो दिन के जो हाइस थे वो एग्जैक्टली इसी लेवल पे टेस्ट कर रहे हैं और जो उससे पिछले दिन का लो था वो भी एग्जैक्टली सेम है। सो, अगर इसके ऊपर क्लोजिंग होती तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते थे, but we can wait for tomorrow. But tomorrow expiry है तो मार्केट थोड़ी बहुत वॉलेटाइल रह सकती है। सो, कैसे प्लान कर रहा है, चलते हैं एक बार फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे। तो on fifteen minutes time frame as you can see it here, ये एक पर्टिकुलर साइकोलॉजिकल लेवल है जो कि हम लोग बहुत टाइम से बात कर रहे थे कि यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस मिल सकता है। इसके अलावा एक ट्रेंड लाइन भी आप देख सकते हैं कि ऊपर से कनेक्टेड हाई से चली हुई आ रही है, जिसका ब्रेकआउट एंड एक रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिला है, जो कि एक सप्लाई जोन एक्चुअली में होना चाहिए था, वो एक ब्रेकआउट दे चुका है। सो रिमेंबर दैट कि ये जो प्रीवियस लेवल था, ये एक स्विंग लो, उसका ब्रेकडाउन दिया with a very good bearish candle and after that यहाँ पर एक बुलिश कैंडल बनी, तो एक लिक्विडिटी ट्रैप हम लोगों को देखने को मिला निफ्टी के अंदर। एंड वो लिक्विडिटी ट्रैप के बाद जब वो दोबारा री जोन के अंदर एंटर करा एंड उसने उस जोन का आज ब्रेकआउट दिया है, it's a very good signal. So buy on dips की स्ट्रैटेजी तो डेफिनेटली हम रोक रख सकते हैं, बट वी विल ट्राई कि अगर मार्केट कल सीधा ऊपर जाने स्टार्ट करती है तो हम लोग 17,475 के ऊपर 15 मिनट की भी कैंडल क्लोज होती है तो सिंपल बाय कर सकते हैं और बाय ऑन डिप स्ट्रैटेजी तब ईजिली वर्क कर सकती है। दूसरी चीज़, अगर हम लोग देखते हैं कि इस लेवल से मार्केट नीचे गिरना स्टार्ट करती है तो बहुत सारे मेजर केसेस सिनेरियो में भी होता है कि एक बार नीचे से लिक्विडिटी ट्रैप करती है और एक बार ऊपर से ब्रेकआउट करने के बाद करती है, और जो प्रीवियस ट्रेंड चल रहा होता है वो एग्जैक्टली उसी ट्रेंड को फॉलो करते हुए मूवमेंट करती है।
सो बेसिकली कहने का मकसद ये है कि अगर आप यहाँ चेक करोगे, यहाँ पर एक लिक्विडिटी ट्रैप हम लोगों को देखने को मिला, आफ्टर दैट ब्रेकआउट आया और ब्रेकआउट इसने कर दिया है। अब ये ब्रेकआउट कितना सस्टेनेबल है वो चीज़ हमें कल के कल पता चल जाएगी, और अगर ये सस्टेनेबल नहीं होता और मार्केट नीचे जाना स्टार्ट करती है तो जो प्रीवियस ट्रेंड था एग्जैक्टली मार्केट उसको फॉलो करेगी और हम इस लेवल को भी ब्रेक होते हुए ईजिली देख सकते हैं, या मिनिमम मिनिमम टारगेट हमारा यही पर्टिकुलर लो होगा। So we have to check that और बहुत केयरफुली ट्रेड करना है हमें। पहले बाय साइड की तरफ एग्रेसिवली नहीं जाना, मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुकी है। अगर बाइंग की साइड मोमेंटम आना चाहेगा तो हमारे पास बहुत टाइम होगा ऊपर लेवल्स पे भी बाय करने के लिए और बाय ऑन डिप्स अपॉर्चुनिटी हमें मिल सकती है। सो प्लीज़ बी केयरफुल। एक बार बैंक निफ्टी को चेक कर लेते हैं। तो बैंक निफ्टी के अंदर हम लोगों को एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला है एंड इसने liquidity trap on lower side करा नहीं, डेफिनेटली कोशिश बिल्कुल कर रहा था एंड इसने क्लियर ब्रेकआउट दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक एक्यूमुलेशन जोन था, ये इस लेवल पे एक ब्रेकआउट दिया after a very good retest, it's give a very good up move. यहाँ पर इसने एक लिक्विडिटी ट्रैप करा एंड इंड्यूसमेंट के थोड़े बहुत चांसेस थे बट वो नहीं हो पाए and market tries to go down but वो रिकवर करा and it gave a very good breakout. अब इसने ब्रेकआउट दी दी अपने प्रीवियस लेवल्स और जो एक गैप डाउन ओपनिंग थी उसको भी इसने क्रॉस करके ऊपर गया है। आई थिंक यहाँ पर एक अच्छा रिजल्ट बन सकता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक बैंक निफ्टी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। एक बार इसका डेली टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं and let me open a daily time frame for you. या सो 40,700 के पास आप देख सकते हो कि इस लेवल का इसने ब्रेकडाउन करा, जो कि ऑलमोस्ट पूरे हफ्ते तक जो लेवल्स चल रहे थे, जो रेंज डिसाइडेड थी, उसके ऊपर इसने ब्यूटीफुली क्लोजिंग करी है। मार्केट ऊपर गया था स्टार्टिंग में, अगर आपने चेक करा होगा तो एक बियरिश सिग्नल आ रहा था, नीचे मार्केट जाना स्टार्ट कर दी थी गैप अप से, गैप अप ओपनिंग से, बट उसके बाद बहुत अच्छे तरीके से रिकवरी करी है ऊपर ही क्लोजिंग मिली है। बहुत हल्के हल्के गया है, ये एक थोड़ा सा डाउट है बिकॉज मार्केट बहुत हल्के हल्के ऊपर गई है, एक शॉर्ट कवरिंग हम लोगों को देखने को नहीं मिली है। जिस तरीके से गैप अप हुआ, एक रेंज का ब्रेकआउट हुआ, हमें लगना चाहिए था कि एक मार्केट शॉर्ट कवरिंग के थ्रू बहुत तेजी से ऊपर जाएगी, बट वो चीज़ देखने को नहीं मिली। दैट मीन्स कि sellers are right now active और वो they will try to pursue कि मार्केट और नीचे चली जाए। तो हमें वो चीज़ को डेफिनेटली चेकआउट करना है। बट 40,700 के ऊपर, 730 के ऊपर अगर मार्केट जाती है तो definitely there is a chance कि हम लोगों को 150-200 पॉइंट्स ईजिली देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कुछ स्टॉक्स की। फर्स्ट स्टॉक इज कोरोमंडल। आप यहाँ चेक कर सकते हो कि कोरोमंडल ने एक बहुत अच्छा अपने फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट दिया था, ऑलमोस्ट 61% लेवल पे था and after that it gave a breakout from this flag and pole pattern and created an another bullish flag and pole pattern at this level, और इसका ब्रेकआउट आज के ट्रेडिंग सेशन में दिया, लास्ट आवर में दिया है।
तो मैंने अलर्ट ऑलरेडी लगा रखा था बट लास्ट में दिया था तो वो चीज़ आई थिंक मुझे शो करी नहीं, बट 913 का ब्रेकआउट दे चुकी है। अगर कल ये इसी लेवल के ऊपर सस्टेन करता है, 914, 918 के ऊपर भी जाता है तो भी आप लोग बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस थोड़ा सा फार होगा बट टारगेट और ज़्यादा रिवॉर्डिंग है। सो आई पर्सनली थिंक कि अगर ये 918 के ऊपर भी जाता है तो भी आप बाय कर सकते हो, बट ट्राई करना है कि पहले ये 913 के ऊपर सस्टेन कर रहा है, कल मार्केट ओपन होते ही इसको मत खरीद लेना, ठीक है। तो एक बार 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम पे मैं आपको दिखा देता हूँ। इसने फाइनली इस लेवल पे एक ब्रेकआउट दिया है। Just we have to check और सस्टेन करना चाहिए ये particular level and after that ही हम अपनी एक बाइंग एंट्री बनाएंगे एंड लेट्स सी किस तरीके से परफॉर्मेंस देता है। तो अब स्टॉप लॉस की बात आती है तो मैं स्टॉप लॉस डेफिनेटली अपना प्रीवियस लो ही रखूंगा जो कि 892 के नीचे ही होगा थोड़ा सा, एंड हमारा जो टारगेट होगा that should be around 955 to 960 rupees का। तो I think risk to reward बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क करेगा इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, so make sure to follow this. Our second stock is GSPL and ये मैंने आज आप लोगों को बताया भी था कि इसने एक ब्रेकआउट दिया है। As you can see it here, it created a very good head and shoulder pattern after a very good fall, और इसने एक bullish flag and pole pattern भी बनाया। अब ये bullish flag and pole pattern इतना अच्छा नहीं है एंड आप चेक कर सकते हो because after a bearish down trend ये इसने पैटर्न डेवलप करा है, तो ये ज़्यादा हेल्दी और अच्छे से वर्क नहीं करता। बट अगर हम इसको इग्नोर कर दें तो हम यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कि एक अच्छा रेंज हम लोगों को डेवलप होते हुए दिखा है एट अ रेजिस्टेंस साइड, जो कि प्रीवियसली एक रेजिस्टेंस की तरफ से एक्ट कर रहा था। तो अगर ये ऊपर सस्टेन कर रहा है, अगर ये 288 के ऊपर सस्टेन कर रहा है तो there is a higher chance कि ये पक्की बात ऊपर जा सकता है एंड हम लोगों को 320 रुपीज़ के लेवल्स भी पोजिशनली देखने को मिल सकते हैं एज अ स्विंग ट्रेड और ये अच्छा रिजल्ट कर सकता है। सो एक बार इसको भी हम चेकआउट कर लेंगे। Our last stock is HCL Tech. TCS ने अच्छा परफॉर्मेंस दी थी आज, हम लोगों को अच्छा प्रॉफिट हुआ। अब HCL Tech की बारी है ना, आई थिंक ये भी आउट परफॉर्म कर सकता है अगर टेक स्टॉक अच्छे रहते हैं। सो IT sector को अगर हम लोगों ने आज स्टडी करा था तो उसने एक अच्छा बाउंस दिया है, सस्टेन करा है, हायर लेवल्स पे क्लोजिंग दिया है, तो I think there is a chance कि एक दो दिन मार्केट और ऊपर जा सकती है और IT sector भी परफॉर्मेंस अच्छी दे सकता है। सो, एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, it's completely making higher highs and higher lows and from this bottom to this top it is exactly testing 50% of Fibonacci retracement, which is a very good sign. इसके अलावा अगर आप वॉल्यूम चेक करोगे तो लास्ट डे पे वॉल्यूम बहुत ज़्यादा ही स्पाइक करा था ये डोजी कैंडल के through and after that a very good bullish movement हम लोगों को देखने को मिली है। आई पर्सनली थिंक कि जितने लोगों ने भी यहाँ पर सेलिंग करी होगी, यहाँ पर एक अच्छी बाइंग पोजीशन होल्ड हुई है एंड लोग ने अपनी पोजीशंस को एग्जिट करा है। डेफिनेटली मल्टीपल स्टॉप लॉसेस भी हिट हुए होंगे इन लेवल्स पे। सो, अगर ये सस्टेन करता है 1100 के ऊपर तो ये एक मार्केट में ऊपर जा सकता है और ऑलमोस्ट हम लोगों को अपने प्रीवियस स्विंग हाइज भी देखने को मिल सकते हैं। So make sure to follow these three stocks. So I hope कि कल की एक्सपायरी अच्छी जाए and we will be active on Telegram channel, so please make sure to follow us on Telegram, link description में मिल जाएगा एंड लेट्स होप कि कल आप लोग प्रॉफिट कमा पाए। Have a good day guys, bye bye.